हिमाचल परदेश के बिशब विक्याद चक्ती पीटों पर अब साफ सफाई और सेनिटाइजर करने का अभ्यान शुरू हो गया है साथ ही कीट नाशक दवाईयों का भी छिर्टाप किया जा रहा है हलांके शुर्धालों के लिए दर्शनात मंदिर बंध है हिमाचल परदेश के बिशब ग्याद चक्ती पीटों पर साफ सफाई और सैनिटाइजर करने का अभ्यान शुरू हो गया है कीट नाशक दवाईयों का छिर्टाप किया जा रहा है हलांके शुर्धालों के लिए दर्शनात मंदिर बंध है बिशब परशित मंदिर शिरी नैना देवी में अब स्थानी पुजारी सुरक्षा करमियों और मंदिर नियास के करमचारी के दौरा मंदिर को पूरी तरह से साफ किया जा रहा है ताकि मंदिर में किसी भी परकार की बिमारियों के किटा रुड़ना रहे जबकि नगरपलशत के द्वारा पूरे शहर में भी कीट नाशक दवाईयों और चूने का शिड़काफ किया जा रहा है ताकि ये पवित्र धार्मिक स्थल पूरी तरह से स्वच एबम साफ सुत्रा नजर आए स्थानी पुजारी अंकुशर्मा विशाल शर्मा आनंद कोपाल का कहना है कि मंदिर की साफ सफाई बेवस्ता बहुत जरूरी है इसी के तहत किसी प्रकार के बिमारी के किटानू मंदिर में ना रहे मंदिर के रेलिंग को मंदिर के प्रांगन को यगिशाला को पूरी तरह से स इसमें सभी का सहीयोक लिया जा रहा है। ना भुइ स्रधादू मात ठेकने अंदर आ सकता है। इस तोरां कर्मचारी वर्ग का पुझारी वर्ग ने ने लिए दिया कि मंदर की पूरी दूसरे साश्पाई करके मंदर को सवच मनाया जा एक ची तरह अची साफाई कर विए और इसमें सभी पुझारी वर्ग और रिख क कल ग्यारा बजे मतलब मंदर बंद हो गया था उसके बाद यत्रियों का आणा बंद हो गया उसके बाद जितने भी पज़वारी ड्यूटी वाले सुरक्सा कर्मी पूरे मंदर की सफाई कर रहे ताकि मतलब ये बमारी कहीं इधर नहीं पहुंच जाए इसलिए पूरी मंदर की सफाई जोरों से कर रहे हैं जाए मतलब